हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों एक और धमाकेदार कंपनी मैंने आप लोगों के सामने लेके आया हूं, जिसने दोस्तों धमाकेदार अपने Q1 के नंबर शो किए हैं। ठीक है, बहुत दिनों से दोस्तों इस कंपनी को देखा जा रहा था कि ये कंपनी इस क्यू में किस प्रकार से अपना परफॉर्मेंस देती है। क्यों? क्योंकि दोस्तों इस कंपनी का जो बावन वीक का हाई आप देखेंगे ना, तो वो अभी हाल फिलहाल का देखने को मिल रहा है चार सौ छिहत्तर रुपये पचास पैसे का। अब आप देख सकते हैं पाँच दिन में Stock ने साढ़े पाँच परसेंट की तेजी कर दी, एक महीने में आप देख सकते हैं नौ परसेंट की तेजी कर दी, छः महीने में आप अगर देखेंगे तो तिरपन परसेंट की तेजी देखी। और ओवरऑल के परफॉर्मेंस अगर हम देख लें तो ये कंपनी मार्केट में 2021 से आई है और जब से आई है तब से उसने अपने शेयर होल्डर को 300% का रिटर्न दे दिया है। तो कुछ ना कुछ खास तो होगा दोस्तों इस कंपनी के अंदर, तभी ये इतना शानदार रिटर्न दे रही है मार्केट के हर पल के ऊपर। मतलब दोस्तों यहाँ पर अगर देखें तो मार्केट ऊपर से ऐसा करके गिर रहा है, लेकिन ये Stock ऐसा भागते ही जा रहा है। मतलब दोस्तों इस कंपनी के ऊपर हमें फोकस करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इस कंपनी का जो परफॉर्मेंस है आप यहाँ पर रिटर्न ऑन पैटर्न से देख सकते हैं कि कंपनी कब आई है मार्केट में और अभी कितना समय हो रहा है और कितना रिटर्न दे चुकी है। मतलब आगे भी है इसी प्रकार का रिटर्न हमें दे सकती है। अब चलिए पहले Q1 का नंबर देखते हैं, फिर पूरी फंडामेंटल की कंडीशन देखेंगे इस कंपनी की। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कंसोलिडेटेड वाले नंबर है, ठीक है। वैल्यूएशन बता देता हूँ आपको, मिलियंस में देखने को मिलेगा, ठीक है। ये जून इक्कीस है, ये मार्च बाईस है, ये जून अभी का नंबर है, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं टोटल इनकम। तो टोटल इनकम दोस्तों इस क्यू में कंपनी का हुआ है 914 का, मार्च में हुआ था दोस्तों छः सौ चौवन का और जून इक्कीस में हुआ था दोस्तों तीन सौ सैंतालीस का। मतलब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कंपनी का नंबर जो है वो क्यू ऑन क्यू बेसिस पे, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बहुत अच्छी तरीके से जंप लिया है, ठीक है। अब एक्सपेंस की बात कर लेते हैं। अब नंबर देख के ऐसा लग रहा है दोस्तों कि कंपनी का जो बिजनेस है हंड्रेड परसेंट ट्रैक पर आ चुका है। मतलब अब यहाँ से दोस्तों हमें क्या करना है, बस मोमेंटम को कैप्चर करना है और Stock को पोर्टफोलियो में जगह देना है, ठीक है। खर्चे की बात कर लेते हैं। खर्चा हुआ है दोस्तों इस क्यू में चार सौ सत्तर का, मार्च में हुआ था तीन सौ उनतीस का और जून इक्कीस में हुआ था दोस्तों एक सौ अड़तीस का। मतलब अगर देखें तो जिस प्रकार से कंपनी का टोटल इनकम बढ़ा है उसी प्रकार से कंपनी का खर्चा भी बढ़ा है। अब कंपनी के हाथ में कितना प्रॉफिट बचा है, चार सौ चौवालीस का। मार्च में कितना बचा था, तीन सौ चौबीस का और जून इक्कीस में कितना बचा था, दो सौ आठ का, ठीक है। मतलब यहाँ पर पिक्चर पूरी क्लियर हो जाती है कि कंपनी का जो नंबर है बहुत ही शानदार हमें देखने को मिल रहा है। अब टैक्स पे हो जाते हैं, टैक्स पे के बाद एडजस्टमेंट हो जाता है।
तो भी कंपनी के हाथ में कितना प्रॉफिट बचता है? कंपनी के हाथ में बचता है दोस्तों तैंतीस तीन है तीन सौ इकतीस का, मतलब लगभग अगर देखा जाए तो कंपनी के हाथ में यहाँ पर तीन करोड़ का मुनाफा, मतलब तीन करोड़ से ऊपर का मुनाफा बचा है अगर इसको करोड़ में कन्वर्ट करें तो। मार्च में था 233 का, मतलब लगभग सवा दो करोड़ के आसपास का कंपनी को प्रॉफिट था, सवा दो करोड़ के आसपास। यहाँ पर सवा तीन करोड़ के आसपास प्रॉफिट था। और जून इक्कीस की अगर मैं बात करता हूँ तो एक सौ चौवन, एक सौ चौवन मतलब दोस्तों डेढ़ करोड़ के आसपास कंपनी को मुनाफा था। कितना? डेढ़ करोड़। तो डेढ़ करोड़ आप देख सकते हैं दोस्तों सीधा तीन तीन करोड़ में कन्वर्ट हो गया, मतलब सीधा सीधा डबल डिजिट में कंपनी की ग्रोथ हुई है। मतलब दोस्तों कंपनी को यहाँ पर 200 परसेंट का प्रॉफिट हुआ है सालाना तौर पे, ठीक है। और क्यू वन क्यू बेसिस पे भी अगर देखें तो सीधा सीधा एक करोड़ का कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। यही प्रॉफिट दोस्तों कंपनी को बहुत ऊपर लेके जाएगा। क्यों? क्योंकि उनके आ, हमें दिख रहा होगा कि कंपनी को बहुत छोटा प्रॉफिट हुआ है, ठीक है, लेकिन दोस्तों उनके लिए ये प्रॉफिट बहुत बड़ा है उनके बिजनेस को आगे ले जाने के लिए। उसके साथ ही ईपीएस पे भी अगर हम नज़र डालें कि अर्निंग पर शेयर हमें क्या देखने को मिल रहा है, तो आप देख सकते हैं दोस्तों इस क्यू का जो अर्निंग पर शेयर है वो डेढ़ रुपये का है, ठीक है। मार्च में एक रुपये सात पैसे का था, ठीक है, और जून 21 की अगर मैं बात करता हूँ तो वहाँ पर मात्र इकहत्तर पैसे का ईपीएस हमें देखने को मिल रहा था। मतलब देखा जाए दोस्तों तो कंपनी जिस प्रकार से रिटर्न दे रही है लॉन्ग टर्म में वो दोस्तों बेकार नहीं है। मतलब दोस्तों कंपनी के अंदर है दम, तभी दोस्तों कंपनी क्या कर रही है, लॉन्ग टर्म में अपने शेयर होल्डर को रिटर्न दे रही है जब से ये मार्केट में आई है तब से, ठीक है। तो कंपनी का नाम अगर मैं आपको दिखाता हूँ तो कंपनी का नाम है दोस्तों इजी ट्रिप प्लानर लिमिटेड, ठीक है। अब इजी ट्रिप आपको तो पता है, नाम से आप पहचान गए कि दोस्तों ये किस इंडस्ट्री में काम करती है, ठीक है। चलिए बाकी की फंडामेंटल कंडीशन भी हम देखते हैं इस कंपनी की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इजी ट्रिप प्लानर लिमिटेड, ठीक है। अब कंपनी दोस्तों ट्रेवलिंग जो होता है, ठीक है, उसमें काम करती है, ठीक है। कंपनी ऑनलाइन टिकट बुकिंग करवाती है अपने प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। जो ऐप है, ठीक है, उसका नाम है ईजी माई ट्रिप, ठीक है, जहाँ पर दोस्तों होटल की टिकट्स, ठीक है, टैक्सी की, बस की और एयरलाइन की, ट्रेन की, सब की दोस्तों यहाँ पर टिकट बुक्स हो जाती है, ठीक है। उसके साथ ही आप अगर देखें तो कंपनी का जो पूरा मार्केट कैप है, कंपनी नौ हज़ार दो सौ पचास करोड़ के आसपास की है, ठीक है। उसके साथ ही पी अर्निंग रेशियो देखेंगे तिहत्तर दशमलव नौ का है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय अगर देखेंगे तो पैंसठ दशमलव नौ परसेंट का है। रिटर्न ऑन इक्विटी बाबा बावन दशमलव नौ परसेंट का है, ये देखिए, ठीक है। और फेस वैल्यू आपको देखने को मिल रहा है दो रुपीज़ का।
साथ में देखें डीएमए टेस्टिंग तो 50 डीएमए का लेवल आप देख सकते हैं और 200 डीएमए का लेवल देख सकते हैं। और कंपनी का परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं, कंपनी दोस्तों सभी डीएमए को क्या कर रही है, ब्रेक करके ऊपर ही ऊपर भागती जा रही है। बस इसको चार सौ पचास रुपये का लेवल अब यहाँ से ब्रेक करना है, हो सकता है कि MONDAY को ब्रेक कर दे, क्योंकि दोस्तों नंबर आए हैं दोस्तों शुक्रवार मतलब फ्राइडे के दिन शाम को, और इसका एक भी परसेंट मोमेंटम अभी मार्केट में नहीं पड़ा है, ठीक है। कंपनी के अंदर क्वालिटी देखेंगे तो भर भर के है आपको दिखेगी। एक्सपेक्टेशन था Q1 का नंबर अच्छा आएगा, वैसा ही आया। लास्ट पाँच साल का सीएजीआर का परफॉर्मेंस देखिए चालीस परसेंट के आसपास का है। इक्विटी का ट्रैक रिकॉर्ड देखिए तीन साल का अड़तालीस परसेंट के आसपास है। डिविडेंड भी कंपनी बहुत अच्छे से दे, देती है, ठीक है। और कंपनी का जितने दिन में इंप्रूवमेंट होना चाहिए दोस्तों उतने दिन में ही कंपनी का इंप्रूवमेंट हो रहा है। साथ में अगर प्रीवियस का नंबर देखिए कंपनी का, तो मार्च 2020 में कंपनी ने किस प्रकार से सेल्स किया था आप देख सकते हैं बत्तीस करोड़ का, ठीक है। जून में एक पूरा परफॉर्मेंस खत्म हो गया था, क्यों? क्योंकि पेंडेमिक आ गया था। पेंडेमिक में दोस्तों कंडीशन पूरी तरीके से कंपनी की बिगड़ चुकी थी, लेकिन दोस्तों कंपनी की जो रिकवरी है वो एक बार फिर से हमें अच्छी तरीके से होते देखने को मिल रही है। और यहाँ पर आप प्रॉफिट भी अगर आप देखेंगे ना तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चौंतीस करोड़ का प्रॉफिट निकाला है कंपनी ने सिंगल क्यू में। अब अगर पूरे साल भर कंपनी ऐसे ही परफॉर्मेंस अगर दे जाएगी, ठीक है, तो जो हम एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं कि मार्च 2022 में कंपनी ने 233 करोड़ की सेल्स की थी, जिसमें दोस्तों नेट प्रॉफिट जो है वो 107 करोड़ का निकाला था। कितना? 107 करोड़ का। तो यहाँ पर एक्सपेक्टेशन है कि इस बार कंपनी 200 करोड़ के आसपास प्रॉफिट निकालना चाहिए पूरे साल भर में, जब जाके देखो कंपनी को एक अच्छा खासा प्रॉफिट होगा, ठीक है। उसके साथ ही परसेंटेज वाइज भी देख सकते हैं कि सेल्स ग्रोथ जो है कंपनी का अट्ठासी परसेंट की तेज़ी से बढ़ रहा है, प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी का छाछठ परसेंट की तेज़ी से बढ़ रहा है। उसके साथ ही आप देख सकते हैं कंपनी का शेयर होल्डिंग का पैटर्न, तो आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा प्रमोटर्स अच्छा खासा स्टेक लेके बैठे हैं, एफ आई आई के पास भी स्टेक अच्छा है और उन्होंने दोस्तों स्टेक अभी इंक्रीज़ किया है और वो कंटिन्यूसली अपना जो स्टेक है जून दो हज़ार इक्कीस से बढ़ाते जा रहे हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और डी I I की अगर हम बात करें तो उन्होंने भी स्टेक को इंक्रीज़ किया है। मतलब दोस्तों इस कंपनी पे हम भी फोकस कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि दोस्तों ये कंपनी भी आगे हमें बहुत अच्छा रिटर्न दे सकती है। तो ज़रूर दोस्तों इसको फोकस में रखिए, वॉच लिस्ट में रखिए, क्योंकि मोमेंटम दोस्तों कंपनी का बहुत जोरदार आगे भी हमें देखने को मिल सकता है, ठीक है। इस कंपनी से रिलेटेड और कुछ चीज़ें भी अगर आपको पूछना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया, उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर और वहाँ पर दोस्तों आपको, अ, टेलीग्राम का जो आईडी है वो मिल जाएगा, तो वहाँ से आप हमें इस कंपनी से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें पूछ सकते हैं, ठीक है। और ये वीडियो को लाइक भी करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पर ऐसे बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।